गुद मॉर्णिंग आज है 27th of March 2022 और आज हम गुद मॉर्णिंग आज हम चल रहे हैं कुफरी के लिए बच्चों के लिए ज़रा कार खुल गूँ या और छे बजे हमारा कूछ करने का टाइम है जो हम जा रहे हैं वह आज जा रहे हैं अपने मित्र सचिन फैमिली के साथ सचि जाने लग रहे हैं और यहां से चलेंगे हम है टार्गेट है कि तीन से चार गंटे हमारे को नौन स्टॉप ड्राइविंग करनी है और देखते हैं कहां जाके ब्रेक्फस्ट के लिए रुपता हूं फिर वहां से आपको नेक्स स्पोर्टिंग करूँगा तो नाओ दा कार सचिन जी को तो आप जानते हैंगे वही हमारे शंकर वाले मित्र यह भी पहुंच चुके हैं गाड़ी पूरा हमने लोड कर दी है और यह हमें बाए करने आवा बाए अरे बाए करने से परके डर गया दर मत्यार करवाली बाप सुबह के करीब 635 हो गए है हम मुर्थल क्रॉ है और सूर्य देवताजी निकल चुके हैं फुल फ्लेज ओम सूरे देवार नमा 8 किता हूग है हमारे सछिन जी बता रहा है यह मारा साथ मजने का हो गया और हाइवै बहुत ही प्यारा हो गया जो पहले कई चिका बन रादा हाला कि अभी कहीं स्टेचेज हैं जो बन रहे है लेकिन हाईवे देखके और इनौबा के अंदर चलाते हुआ हाईवे देखने का मजाईया लग आ है इनौबा ही सो कमफर्टेबल कार और चलाने में बहुत ही आनंद आ जाता है तो समय हुआ है करीब 9 बचके 20 मिनट हम करीब दोसो सवा दोसो किलोमेटर चल चुके हैं और पहुंच गए हैं सेठी ढाबा जो मैंने बताया था और यहां पे अब हम रेकवास्ट लेंगे और यहां का मैन्यू दिखाऊंगा यहां पे धपली पे क्योंकि गुर्दास मान जी के पाकते लगते हैं की अब करते हैं का आख दर्शं कर Аपसित्रा अब जाए नétais के विल्ध करेंगा जाओंधर को पुल अब करेंब्स टर्शं कर आज़िया हूं refit दॉद्ध कर दोदर और आमनाल मंजीते बैसकते हो जी तुसी, चर्खा भी मून सकते हो जी तुसी, और तो और आप कर सकते हैं, वेट लिफ्टेंग, और अगर कुछ नहीं है तो अपने पोते को जुला जुला सकते हो, कंदे पे बेठा के हैं, अब हम पहुंच के हैं, सेठी ढावा, जो जिरक पहले है, और अट्मास्फिर ओवर इस रियल, रियल, रियल फिल्मे, आपको जो भी चीज़ चाहिए हैं, फिल्मी मिलेगी, मैंने अभी आपको बताया कि यह जो है, जो हमारा, वो है, क्या कहते हैं, मैन्यू भी जो है, वो आएगा प्रॉपर आपको डपली बे, इसकी मैं फोटो भी दिखाता हूँ, और चार्चेस बे, यह जो में रोटा है, यहां से राइट अंड साइट है, दुल्ली की तरफ सारे हमाला कीता है, इस वर लेप अंड साइट में जिरक पूर चंडीगड के लिए निकल जाएगे, राइट, अब मैं मूजिक अन करवा देता पहाडो की चड़ाई शुरू हो गई है, जैकुमार जी के पास पहुच गया है, क्योंकि जैकुमार जी पहलाएंगे हमें अब गन्ने का जूस और यह चल गए हमारा टीजल इंजल, दक, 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 दुबारा मार भाई, क्योंकि तुबारा मार निम बड़ेगी, हम के जूस और जी आपड़े सार्य हो गए, नाच्ता आपने साड़े तसबजे करी फिनिश किया था, और अभी जो है, टाइम है, वो है, गन्ने के चूस का, यह है, यह है, यह है, जहले हैं टीजल, इसले इसले, जहले हैं तो गई पाउशन शूरू, अधिला भारे हैं अब रोड निकालेगा अब रोड निकालेगा भाई चान ने लिए इसकी दो रोड आगे जैसे ही गंदे की जान लेता है डीजल इंजर की जान ओटिकल जाती है अब देखना आठीजान का हाथ जिए यहीमश जाती है हाथ रा रा कि अध्रा किए है अध्राटिज राका अध्रा कि आई कि गारी रुकी थी अग्के ओड़ी सी बर्फ के साथ गन्ने का जूस बर्फ मैंने बहुत कम डलवाई है यही मौसम में गला खराब होता है जै कुमार जी मेरी बात से इत्फाक रखते हैं जार इसको देखके तो मूँ के अंदर पानी कम रस लादा आएगा जै कुमार जी का फwest praticमार आएगे का पूर नो बर्फ सक्टव करने का जूस करमाई जै कुमार इन कर्फफ मैं तो करे लाद कर्फ में कि इनका बहुत क्लिवाद खता है कि प्रमत कर थो और यह इना कर्फ बटा भाट बड़ा जूस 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 तकड़ तो अब हम शिम्या चोड़ के बढ़ रहे हैं लककडबजार भी अमने क्रांस किया है शिम्या चोड़ के अब हम आगे बढ़ रहे हैं कुफरी के और कुफरी करी 25-30 km का रास्ता है शिमला से और अब यानदर वन आर और सो हम वहाँ पे पहुंच जाएंगे सचिन भार टाइम क्या हो रहा है दो बच के बीस मिनट दो बच के बीस में है मनट 3 by 3, 3.30 विल बी एट कुफरी के पर आपकर अबगत कराऊंगा अबगतती अकपरी जाते वक्त एक चवन की पहले वहं है कि मिन इन से प्लेश जहांपने आपको तारा का सारा रोड साइट फूल मिल देगा और आपकी यान गीगानीग ने ज्याएगई और अब जो है यहां पर आपको मैगी मिलेगी ओमलेट्स मिलेंगे दोलकपास भी आगे हैं अब को अधर जैन मत्रा पुल्चा तो एवर्रीटिंग यह विल गेट इस देवी टेंटर काली माता यह अपामाग बीमा काली यह जो ब्यूटिफुल प्लेस है यहां पर फोटोग्राफिक के लिए जाता तक जंता जो भी शिम्ला आएगी और परी के तरफ जाएगी देवी फोटोग्राफ्स इस जगा कि बहुत अच्छी है पांच किलो वीटर तक लंबा है लेगा सी डिफरेंट ग्रीन और इससे ज्यादा सुंदर प्लेस मैं हमेशा यहां पर रुकता हूं जब भी मैं कुफरी या नारकंडा जा रहा होता हूं और यहां पर मैं फोटोग्रास लेता हूं आज यह स आपके लिए तो मैगी हमारी बनने श्री हो गई है सचिन भाई पार्ट टाइम के लिए मैगी वाले भाईया बन गए हमारे और इसके अंदर टिक्की भी आई थिंक उसमें टिक्की थी शाद उसमें भी टिक्की थी आई स्टर्लिंग कुफरी जो है करीब 345 पहुंच गए थे थोड़ा सा रेस्ट थोड़ा सा खाना और चल पड़े हैं अब थोड़ी सी वाकिंग के लिए स्टर्लिंग कुफरी से आज है वेदर रिपोर्ट यह कह रही है कि करीब 11 डिग्री टेंपरेचर हो चुका है उपर जो ह है एक वो गैल्यू हिल्स रिजॉर्ट है जो कि एडवेंचर रिजॉर्ट भी बोलने है इसको जो हमारे स्टर्लिंग कुफरी के रिजॉर्ट से सो मीटर देट सो मीटर की दूरी पे उसका एंट्रेंस है वो मैं अभी आपको दिखाता हूं और यह है यहां की ब्यूटी यहां से नीचे कोई रास्ता जा रहा है कच्चा पता नहीं कहां जा रहा है और यह सारी वैली है जो हमारे रिजॉर्ट की बैक साइट पर जैसे-जैसे मैं आगे बढ़ता जा रहा हूं कुद्रत के नजारे उतने ही सुन्दर होते जा रहे हैं कि यह जो सीन है रोड देखें कितना रिस्की है कि मैं रोड पर कड़ा हूं जैसनों सेफटी मुझे गिरना नहीं है और मुझे यह सीन कैप्चर करना है कुफरी हिमार चल पर देए यह है जो मैं आपको ओता है एडवेंचर रिजॉर्ट्स की एंट्री उपर सारे गेम्स वोगरा हैं जो हमारे दिल्ली में आपको मेट्रो वाक के अंदे एडवेंचर आइलेंड के अंदे मिल जाएंगे और जैसे पुराना ओल टाइम अपको घर में जैसे गेम्स होते थे ओएंड वाकिंग इस चालू चलते रहो चलते रहो चलते रहो ट्रेंट वोटल्स बाई ट्रीबो वागू फार्म्स दिस वन तो यह है कश्मीर कश्मीर नहीं सिमला कुफरी के नज्जारी इसी इसी रूट पे हमारे को देखो एक और मिल गया स्नो किंग रिट्रीट फागू टॉप शिबला काफी अच्छे अच्छे यहां पर रिजॉर्ट्स एंड फोटेल्स वगरा बने हुआ है और यह एडवेंचर आइडवेंचर पार्क जो है रिजॉर्ट जो उसके नजारे और इस हाइड पे अगर हम यह सीन देखते हैं मुझे याद है मैं जब लास्टाम है तो मुझे बहुत डर लगा था हाँ है यह जो आपको हट्स नजर आ रही है कि बिसिकली नेट है जो कि पोध्य त्यार करने के लिए क्योंकि जब डिरेक्त दूप लगति है चोटे-चोटे पौधों को जब वह निकल रहा होते हैं तो कोमला जाते हैं अमर जाते तो पोद को त्यार करने के लिए उनको च्छाया दी जाती है पानी तो दिया ही जाता है और उसके बाद वो पोद को टांसर किया जाता है यह स्टेप फार्मिंग के लिए शाम के करीब साथ होग चुके हैं 3,000 फाइंडर स्टप्स में करीब चल चुका हूँ और मौसम काफी ठंडा होता जा रहा है क्योंकि कुफरी है और दिल्ली में जैसे 27th मार्च कल 26 सुकर है इट वसके इसाफ से हापे काफी ज़्यादा मुझे ठंड महसूस हो रही है इससब सब्सक्राइब तो आपको यह से सुन्दर सुन्दर प्यारे प्यारे सीन्स रेगुलर नजर आजाएंगे लाइन में चलते घोड़े और अब जैसे जैसे रात बढ़ती जा रही है हिल्स की ब्यूटी का दूसरा रंग जो लाइट्स चलती है वो देखने का अनंद कुछ और ही होता है स्टर्लिंग कुफरी इस प्लेस नाइस अभी मैं चेस खेल रहा हूं सचिन भाई और यह एक गेम हरा चुके हैं दस साल बात करीप चेस को हाथ लगा है रानी बची राजा बचा हुआ मेरा एक गोड़ा मर गया ना एक गोड़ा मर गया एक उट मिल गया एक उट जिंदा है चलो देखता हूं क्या होता है